हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। मैं हूँ आपकी दोस्त काव्या और लेके आई हूँ फिर से मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो। और आज हम बात करेंगे palm के बारे में। जैसा कि आपको दिख रहा होगा मेरा प्लांट ही, इस प्लांट को RAVENEAPALM कहते हैं और ये देखने में बेहद खूबसूरत लगता है। अगर आप भी अपने गार्डन या घर में ऐसे पौधे लगाना चाहते हैं जो देखने में खूबसूरत हों, हरे भरे रहें और जिन्हें ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत भी ना पड़े, तो आपके लिए palm प्लांट सही ऑप्शन है। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे palm प्लांट की देखभाल के तरीके। palm की जितनी भी वैरायटी होती हैं देखने में सभी बहुत खूबसूरत लगती हैं और ये हवा को भी साफ़ रखने का काम करती हैं। साथ ही साथ ये हमारे घर को सजाने का काम करती हैं। जहाँ भी हम इनको रखते हैं, इंडोर रखें, आउटडोर रखें, हर जगह ये बहुत खूबसूरत लगते हैं। इंडोर प्लांट के रूप में यह घर के इंटीरियर में नेचर की फीलिंग देते हैं और बहुत छोटे palm को आप किसी कंटेनर में लगाकर स्टडी टेबल पर भी रखेंगे तो भी वह बहुत सुंदर दिखाई देगा। वैसे तो दोस्तों palm की कई वैरायटी होती हैं। अभी आपको जो प्लांट दिखाई दे रहा है इसको RAVENEAPALM बोलते हैं और ऐसा ही एक प्लांट होता है जिसको एरेका palm कहा जाता है। चाइनीज़ palm की भी एक वैरायटी होती है जिसके चौड़े-चौड़े पत्ते होते हैं। इसके अलावा भी कई तरह की palm की वैरायटी होती हैं। आपको जो भी प्लांट पसंद हो आप किसी भी नर्सरी से परचेज़ कर सकते हैं। एरेका palm का प्लांट आपने देखा होगा, कुछ कुछ इसी तरह का दिखता है, लेकिन दोनों में डिफरेंस यह है कि एरेका palm में काफ़ी सारे पप्स बनते हैं, लेकिन इस वाले प्लांट के आपको और ज़्यादा प्लांट नहीं मिलेंगे, ना ही आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं क्योंकि इसमें इसके बेबी पप्स नहीं बनते हैं। और एरेका palm आप एक ही प्लांट लेके आएँगे तो आप उससे ढेरों प्लांट बना सकते हैं क्योंकि उसके छोटे-छोटे बेबी पप्स निकलते रहते हैं। चलिए बात करते हैं कि इसकी देखरेख हमको कैसे करनी होगी, किस तरह से ये हरा भरा रह सकता है। तो आज मैं बताने वाली हूँ आपको इसके रखरखाव के बारे में कुछ ज़रूरी बातें। वैसे तो फ्रेंड्स इस प्लांट की केयर करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप एक बार अपने गार्डन में इस प्लांट को ऐड कर लेंगे तो आपका यह प्लांट सालों साल चलता रहेगा। मेरा यह जो प्लांट आपको दिख रहा है ये दो साल का भी अभी नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं कि इसकी ग्रोथ कितने अच्छे से हो रही है। आपको जो दो palm दिख रहे हैं ये मैंने हंड्रेड रुपीज़ में दो प्लांट लिए थे छोटे-छोटे से, और अब ये काफ़ी बड़े हो चुके हैं। और मैंने इनको कुछ इस तरह से बांध रखा है क्योंकि इसकी टहनियों का फैलाव काफ़ी ज़्यादा है और मेरी बालकनी में स्पेस नहीं है, तो मैंने इनको थोड़ा सा इस तरह से बांध दिया है। तो फ्रेंड्स आप इसकी जड़ों को देख सकते हैं कि किस तरह की इसकी जड़ें हैं और किस तरह की इसकी मिट्टी है। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि इसकी एक मोटी स्टेम है, अंदर की तरफ से ही इसकी स्टेम निकलती हैं जो पत्तियों का रूप धारण कर लेती है। और इसमें थोड़े कांटे भी होते हैं। और मिट्टी आपको देखिए इस तरह की भुरभुरी मिट्टी इसकी रखनी है, आपको सख्त मिट्टी नहीं होनी चाहिए। और जब आपका यह प्लांट एक दो साल का हो जाए तो आप इसको फिर से जो है रिपोर्ट करें। ऐसा करने से आपके प्लांट की अच्छी ग्रोथ होगी। आप देख सकते हैं ये अंदर की तरफ से इसमें स्टिक निकलती हैं जहाँ से इसकी पत्तियाँ बनती हैं। इस प्लांट को आप ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर इसको एक दो घंटे की धूप मिल सके, क्योंकि इतनी धूप इसके लिए काफ़ी होती है और बहुत अच्छे से इसकी ग्रोथ होती रहती है। आप इंडोर रखना चाहें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बिल्कुल अंधेरे में यह प्लांट ना रहे, क्योंकि अंधेरे में हमारा कोई भी प्लांट कभी भी नहीं चलता है।
लेकिन आप इसको इंडोर रखना चाहते हैं तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर इसको सूरज की किरणें मिलती रहें और थोड़ी सी इसको रोशनी मिलती रहे, बिल्कुल अंधेरे में ना रहे यह पौधा। वैसे तो फ्रेंड्स इस प्लांट की ग्रोथ काफ़ी कम होती है, स्लोली स्लोली बढ़ता है, लेकिन ग्रोथ इसकी होती रहती है। दो साल का प्लांट है ये मेरा, आप देख सकते हैं कितना अच्छे से अपनी ग्रोथ ये कर रहा है, काफ़ी बड़ा हो चुका है। जब मैंने लिया था तो बहुत छोटा था यह प्लांट और अब काफ़ी बड़ा हो चुका है। अब मेरी जो ग्रिल है उससे भी थोड़ा ऊंचा हो गया है। और आप इसमें महीने में खाद डालते रहिए, कोई भी खाद आपके पास है आप वो यूज़ कर सकते हैं। एक महीने में आप इस प्लांट की गुड़ाई भी कर दें और जब गुड़ाई करें तब इसमें आपको पानी नहीं डालना है, अगले दिन पानी डालिए। और इसमें कभी-कभी आप एक महीने में एक बार कंपोस्ट भी डाल सकते हैं, कोई भी कंपोस्ट जो आपके पास हो आप वो डाल दीजिए, इसकी अच्छे से ग्रोथ होती रहेगी। और जब आप इसमें खाद डालें तो जल्दी जल्दी खाद का यूज़ ना करें, महीने डेढ़ महीने में ही खाद डालें और थोड़ा ही खाद आपको यूज़ करना है। ऐसा ना करें कि खूब सारा खाद आप इसमें हर हफ्ते डालते रहें, ऐसा करने से आपका प्लांट ख़राब हो सकता है, जल सकता है। अपने इस प्लांट को टाइम टाइम पर पानी देते रहें, मिट्टी इसकी बहुत ज़्यादा सख्त ना हो, मिट्टी इसकी काफ़ी भुरभुरी आपको रखनी है। मिट्टी बनाने के लिए आपको 50% गार्डन सॉइल लेनी है, 20% आप उसमें रिवर सैंड मिलाइए और 30% जो भी आपके पास कंपोस्ट है उसका यूज़ कीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद अपने किसी भी प्लांट को इसमें आप ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। नर्सरी से लेके आए हैं तो भी आप उसको रिपोर्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगाएं, लाते ही रिपोर्ट ना करें, अपने प्लांट के साथ उसको रखा रहने दें कुछ दिन तक और उसके बाद आप उसको रिपोर्ट करें। ऐसा करने से हमारे कोई प्लांट कभी ख़राब नहीं होते हैं। ज़्यादातर हमारे प्लांट के ख़त्म होने की वजह यही होती है कि हम लाते ही उनको रिपोर्ट कर देते हैं और इससे हमारे प्लांट शौक में चले जाते हैं और वो धीरे-धीरे मर जाते हैं। और दूसरा, आपको इसको तेज़ धूप में भी नहीं रखना है। ऐसा करने से आपका यह प्लांट हमेशा हरा भरा रहेगा। जब आप इसको पानी डालते हैं तब भी आप इसकी पत्तियों पर भी थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल कर दें, उससे इसकी चमक बरकरार रहती है। आप जब इस प्लांट को नर्सरी से लेकर आते हैं तब आप उसको छोटे पॉट में लगा सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे इसकी ग्रोथ होती है तो आप इसको बड़ा पॉट दें ताकि यह अपनी अच्छे से ग्रोथ कर सके। अगर ज़मीन में इस प्लांट को लगा रहे हैं तब तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, वहाँ तो इनको खुला स्पेस मिलता है तो ये बहुत अच्छे से फैल जाते हैं। लेकिन पॉट में थोड़ा स्पेस कम होता है, इस वजह से इनकी ग्रोथ रुक जाती है, इसलिए आप इनको बड़े पॉट में लगाइए, क्योंकि जो इनकी रूट्स होती हैं वो भी बहुत ज़्यादा बड़ी-बड़ी और मोटी-मोटी होती हैं, इसलिए उनको काफ़ी स्पेस चाहिए होता है अपनी ग्रोथ करने के लिए। तो फ्रेंड, देखा आपने कि इस प्लांट को लगाना कितना आसान है और इसकी केयर करना भी कितना ईजी है। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, जल्दी ही लौटूंगी नए अपडेट के साथ, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर थोड़ा भी पसंद आया है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सकें। तो चलिए फ्रेंड, जल्दी ही लौटूंगी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए लेती हूँ आपसे विदा। Bye bye and take care.